Hello everyone, welcome to my channel. जैसे कि आप जानते हैं, हम लेकर आते हैं डेली एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी जिसको आप ब्रेकफास्ट, लंच या फिर डिनर में आराम से खा सकते हैं। चलिए आज हम बनाते हैं एक और नई रेसिपी जिसको हम नाम देंगे pizza pockets. इसे बनाने के लिए हमने लिया है दो कप रेगुलर गेहूं का आटा, एक कप हमने इसमें ली है मैदा, थोड़ा सा हमें इसके अंदर डालना है सोल्ट, लगभग आधा चम्मच के बराबर। अब इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अब हमें लेना है थोड़ा सा ऑयल, लगभग दो चम्मच के बराबर। कोई भी वेजिटेबल ऑयल इसके अंदर डाल सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल हम इसमें डाल चुके हैं। अब इसको भी हम मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट अच्छे से ऑयल आटे के अंदर मिक्स हो जाना चाहिए। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा, हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसको अच्छे से एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा पानी हमें डालते जाना है और इसका एक सॉफ्ट डो, जैसे कि हम पराठा बनाते हैं, इतना सॉफ्ट डो बनाकर इसका तैयार कर लेना है। इस रेसिपी को आप ब्रेकफास्ट में बनाकर खा सकते हैं और बच्चों की तो ये पहली पसंद होने वाली है। बच्चों को आप टिफ़िन में भी पैक करके दे सकते हैं। इसके लिए हमने ली हैं कुछ सब्जियां, एक शिमला मिर्च, दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो से तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया। अब हमने ले लिया है मोज़रेला चीज़ और जो फ्रेश चीज़ होता है वो हमने लिए हैं चार से पाँच उबले हुए आलू और हमने पहले ही ये मक्के के बीज को उबाल कर रख लिया था। यहाँ पर आप अपने पसंद के कोई भी वेजिटेबल्स भी ले सकते हैं। अब हमने ली है एक कढ़ाई। अब इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच के बराबर ऑयल, जिसमें हम सब्जी बनाते हैं। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के बराबर जीरा। जीरा जैसे ही चटकने लगेगा हम उसमें डालेंगे दो से तीन फ्रेश हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई। उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस एक से दो मिनट ही इसको पकाना है। और जैसे ही ये ट्रांसपेरेंट होने लगेगी तभी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे शिमला मिर्च, जो हमने बारीक बारीक चॉप करके रखी हुई है। अब शिमला मिर्च को भी हमें दो से तीन मिनट इसी तरह से पका लेना है, इसको भी हमें पूरा पकाना नहीं है। अब उसके दो मिनट के बाद हम इसमें ऐड कर चुके हैं एक कप मकई के दाने, जो हमने अच्छे से बॉईल कर लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा सोल्ट, इसके बाद में ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर और इसमें अब जाएगा धनिया पाउडर लगभग एक चम्मच के बराबर, आधा चम्मच इसमें जाएगा अमचूर पाउडर, इसको बहुत ही टेस्टी और एकदम से खट्टा मीठा बनाने के लिए। अब अच्छे से हम इसको कर लेंगे मिक्स एक से दो मिनट, ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं।
उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को मैश करने के बाद में। अब हम इनको भी कर लेंगे अच्छे से मिक्स और जैसे ही आलू अच्छे से मिक्स हो जाएंगे हम इसमें डालेंगे खूब सारा हरा धनिया, बहुत ही फ्रेश स्मेल वाला, बहुत ही प्यारी खुशबू वाला, इसको और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाएगा। इसके बाद में अब जो हमने आटा ढक कर रखा हुआ था पंद्रह से बीस मिनट पहले से, उसको भी देख लेते हैं। अब इसको हम थोड़ा सा और गूँथ लेंगे ताकि ये एकदम से सॉफ्ट हो जाए। ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। अब हम लेंगे एक छोटा सा पेड़ा, जैसे हम पूरी बनाने के लिए लेते हैं, बहुत ही थोड़ा सा आटा हमें इसमें लेना है। ये देखिए इस तरह का लगभग हमें सभी पेड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए इस तरह से जितने भी pizza pockets आप आपको बनाकर तैयार करने हैं। ये देखिए सारी लोई जैसे ही बनकर तैयार होंगी, हमें लेनी है एक लोई, उसको आटे में डिप करेंगे, फिर इसको अच्छे से बेल लेंगे। जितनी बड़ी हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा हमें इसको बेल कर कर लेना है। बहुत ही बारीक है, थोड़ा सा आटा बस हमने इसको बनाने के लिए लिया है। अब हम लेंगे एक चम्मच फिलिंग जो हमने बनाकर तैयार की है, थोड़ा सा इसमें डालेंगे सीड्स, उसके ऊपर हम डालेंगे चीज़ और उसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे मोज़रेला चीज़, इसको बिल्कुल पिज़्ज़े वाला टेस्ट देने के लिए। अब हम इसको थोड़ा सा सीड्स के साथ और गार्निश कर देंगे। उसके बाद में हम इसको बंद करेंगे। इस तरह से चारों तरफ से हमें इसको ऐसे बंद कर देना है जैसे एक पॉकेट होती है, जैसे एक रैप होता है, बिल्कुल उसी तरह से। ये देखिए चारों तरफ से अच्छे से हो चुका है बंद। अब हम इसको आराम से इससे छुटा लेंगे और थोड़ा सा आटा इस पर लगाकर बेल लेंगे। इतना ही बड़ा बस हम इसको बनाएंगे। जैसे ही तवा गर्म होगा, एक चम्मच ऑयल लगाने के बाद में हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से हम इसको सेकेंगे। ये सिक चुका है तो अब हम लगाएंगे इसके ऊपर एक चम्मच ऑयल और इसको पलट पलट कर दोनों तरफ से जब तक ये गोल्डन होता है अच्छे से सेकेंगे। दोनों तरफ से एकदम से कुरकुरा और गोल्डन होने तक हमें इसको अच्छे से सेक लेना है। दो से तीन मिनट इसको लगेंगे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गोल्डन करने के लिए। ये देखिए ये प्रॉपर गोल्डन हो चुका है, दोनों तरफ से बहुत अच्छे से सिक गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। ये देखिए ये पक चुका है ना बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल प्यारा सा गोल्डन कलर इस पर आ चुका है। बिल्कुल इसी तरह से हमें सारा pizza pockets बनाकर तैयार कर लेना है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। ब्रेकफास्ट में आप इसको बनाकर इंजॉय कर सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, बच्चों की ये खास पसंद बनने वाला है। अभी हम आपको इसके अंदर से भी दिखाते हैं कितनी ज़्यादा फिलिंग इसके अंदर भरी हुई है और जब आप इसको बनाएंगे तो आप इसका टेस्ट तो जान ही पाएंगे कितना ज़्यादा टेस्टी ये लगता है। ये देखिए दोनों तरफ से हम आपको खोल कर दिखाते हैं। ये देखिए, एकदम से इतनी ज़्यादा फिलिंग वाला, बिल्कुल पिज़्ज़े के अंदर जैसी फिलिंग होती है उसी तरह का ये हमने बनाकर तैयार किया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।